भले आपसे कोई मिलने आता पाँच मिनट तो उससे अच्छे से मिल लो, चेहरे में खुशी होना चाहिए, खुशी झलकना चाहिए, भले आप कितना भी इरिटेट क्यों ना हो। अभी मैंने जस्ट वीडियो को अपलोड किया, मुझे पता था कि किस तरह के कमेंट आने वाले हैं। कमेंट में भर भर के उसी प्रकार का कमेंट है।
सेंटा ताऊ आवेगा स्कॉर्पियो गाड़ी में।
तो कैसे हो भाई लोग, आज की वीडियो में बात करने वाले harsh beniwal, manoj dey, sourav joshi and elvish Yadav के बारे में। दोस्तों पहली अपडेट होने वाली harsh beniwal के बारे में। मैंने अपने कल के वीडियो में आपको बताया था कि harsh beniwal ने अपने इंस्टाग्राम पे एक वीडियो शेयर की थी जिसमें उन्होंने अपने शादी के वेडिंग कार्ड को शेयर किया था, जिसके बाद दोस्तों आज इस पे काफ़ी सारे यूट्यूबर का रिएक्शन आया था। तो मोहित चिकारा ने लिखा ये कब बताने वाला था भाई। एंड दोस्तों इसके बाद elvish यादव ने लिखा हर्ष भाई की शादी ये कब हुआ भाई। एंड दोस्तों इसके बाद उनके फ्रेंड पूरब झा के भी यहाँ पे एक इंस्टाग्राम पे स्टोरी शेयर की जिसमें उन्होंने लिखा कंग्रेचुलेशंस मेरे भाई harsh beniwal, so happy for you, finally आपको अपनी लाइफ पार्टनर मिल गई। तो दोस्तों मैं यहाँ पे बता देना चाहता हूँ कि यह रियल में कोई शादी नहीं है, बल्कि अमेजॉन मिनी टीवी पे harsh beniwal का एक वीडियो आने वाला है जिसके प्रमोशन के लिए harsh beniwal ने यह तरीका निकाला है। और दोस्तों कल harsh beniwal अपने इंस्टाग्राम पे एक वीडियो शेयर किए थे जिसमें वह Jingle Bell सॉन्ग को हरियाणवी लैंग्वेज में गाते हुए नजर आ रहे थे, जो कि सुनने में काफ़ी ज़्यादा शानदार लग रहा था। तो आप लोग भी उस सॉन्ग को सुन लो।
Jingle bell jingle bell jingle all the way, Santa ताऊ आवेगा स्कॉर्पियो गाड़ी में, का पासेड़ा ते फिर ताऊ दारू लावेगा, सुथरी छोरी ते वो मेरी फिर बात करावेगा, फिर डेट पे जाऊंगा मन जी सा आ जागा, रिश्ता डन होते ही मेरे गांव में ढोल भी बाजेगा, फिर ताऊ गेला मैं जमा हुक्का फूकूंगा, सारी रात डीजे पे नाचूंगा, इब मैं ना रुकूंगा। हे हे jingle bell jingle bell jingle all the way, Santa ताऊ आवेगा स्कॉर्पियो गाड़ी में। हे।
तो नेक्स्ट अपडेट होने वाले manoj dey के बारे में। दोस्तों मैंने अपने कल के वीडियो में आपको बताया था कि manoj dey ने कल अपने इंस्टाग्राम पे स्टोरी डाल करके बताया था कि कल उनका एक बहुत ही शानदार वीडियो आने वाला है जो कि फाइनली उनके चैनल पे आ चुका है। एंड दोस्तों उन्होंने वीडियो डालने से पहले ही बोला था कि कुछ लोगों को घमंड हो गया व्यू का। तो देखिए सबसे पहले आप लोग उनकी वीडियो की एक छोटी सी क्लिप एंड उसके बाद आपको एक बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ बताएंगे।
हो सकता है कि आपका भी आज के डेट पे हो सकता है बहुत ज़्यादा अच्छा खासा व्यूज आ रहा है, तो इसलिए इस बात को सोचते हुए घमंड कभी नहीं करना है, क्योंकि हो सकता है कि आपका भी चैनल कभी डाउन हो जाए। तो आपका हर एक कोई किसी से कोशिश करना है कि हमेशा दोस्ती बनाए रखे, लेवल में रहे, घमंड ना करें। हमेशा ये चीज़ आपको शो होना चाहिए यूट्यूब पे कि आप एक बहुत ज़्यादा हम्बल पर्सन हो, पोलाइटली बात करते हो, लोगों से मतलब कि अच्छे से बात करते हो और डाउन टू अर्थ हो। ये चीज़ आपका शो होना चाहिए, भले आप रियल लाइफ में हो या ना हो उससे फर्क नहीं पड़ता, बट वीडियो में आपको इसी तरह से लगना चाहिए, आपको इसी तरह बना कर रखना होगा। भले आपसे कोई मिलने आता पाँच मिनट तो उससे अच्छे से मिल लो, चेहरे में खुशी होना चाहिए, खुशी झलकना चाहिए, भले आप कितना भी इरिटेट क्यों ना हो, लेकिन आपको अच्छे से ही मिलना है।
तो दोस्तों manoj dey के वीडियो को देखने के बाद आपको लगा होगा कि manoj dey यहाँ पे indirectly sourav joshi को target कर रहे हैं एंड उनको indirectly रिप्लाई दे रहे हैं। एंड दोस्तों आपके जैसे ही काफ़ी सारे लोगों को लग रहा था जो कि उनके वीडियो के नीचे जाकर के कमेंट भी कर रहे थे, बट दोस्तों manoj dey ने इसके बाद अपने इंस्टाग्राम पे बहुत सारे स्टोरी शेयर किए जिसमें उन्होंने बोला कि ऐसा कोई बात नहीं है, मैं किसी को डायरेक्टली या indirectly target नहीं कर रहा हूँ, बल्कि मेरे चैनल पर ऐसे वीडियो आते रहते हैं। तो देखिए इसके रिगार्डिंग बात करते हुए manoj dey ने क्या कुछ बोला।
सो गाइस, अभी मैंने एक वीडियो अपलोड किया है टेक चैनल पर, टाइटल है views ka ghamand। अब इसमें क्या है दोस्तों, मैं इस प्रकार के वीडियोस में पहले भी बनाता था, ठीक है, ये मैं नया नहीं बना रहा हूँ, पहले भी इसी तरह के वीडियोस बनाता था। मैं आप लोग काफ़ी ज़्यादा मोटिवेट करता रहता हूँ कि ये गलती मत करना, ये गलती मत करना, यूट्यूब पे ऐसे काम करना। बट अभी मैंने जस्ट वीडियो को अपलोड किया, मुझे पता था कि किस तरह के कमेंट आने वाले हैं। कमेंट में भर भर के उसी प्रकार का कमेंट है कि आपने उसको target किया, उसको target किया। भाई ऐसा कोई बात नहीं है, मैं इस तरह के वीडियोस पहले भी बनाता था, आप मेरा चैनल चेक कर लो, एक सौ से ज़्यादा इसी प्रकार का वीडियो होगा जिसमें सिर्फ मैं आप लोगों को सजेशंस देता हूँ, अपना ओपिनियन बताता हूँ, बताता हूँ, सिखाता हूँ कि ऐसे नहीं करना है, अच्छे से काम करो, ये करो। तो किसी को target नहीं कर रहा है, आप लोग गलत फहमी में हो। मेरा ये काम है, मैं ऐसे ही वीडियोस पहले भी बनाता था, अभी भी बना रहा हूँ। इस तरह का कमेंट प्लीज़ ना करें।
तो नेक्स्ट अपडेट होने वाली elvish यादव के बारे में। दोस्तों elvish यादव का न्यू सॉन्ग द शॉर्टकट उनके यूट्यूब चैनल पे आ चुका है, तो आप लोग जा करके देख सकते हो। तो अभी की अपडेट होती है यहीं पे समाप्त। अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी इन्फॉर्मेटिव लगी तो हमारे चैनल को कर सकते हो सब्सक्राइब।